मिथुन राशि वालों, जय महाकाल। महाकाल आपकी रक्षा करे। महादेव का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। महादेव के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो। आज ये बुधवार का दिन 27 अप्रैल। मिथुन राशि वालों, इंद्र योग पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र पाँच बजकर पाँच मिनट तक, उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का उदय होगा। आपकी कुंडली में बृहस्पति शनि का प्रभाव, राहु की छाया, चंद्रमा शुक्र बुध की दृष्टि। आज का दिन बड़ा भाग्यशाली योग है, क्योंकि आज शुक्र का राशि परिवर्तन शाम छः बजकर सत्रह मिनट पर शुक्र आपके भाग्य स्थान से कर्म स्थान में गोचर करेगा। इस समय आपकी कुंडली के लाभ स्थान में राहु के साथ सूर्य का गोचर है, जबकि पंचम भाव में केतु का गोचर। आपकी कुंडली के भाग्य स्थान में मंगल बैठा है, जबकि कर्म स्थान में बृहस्पति शुक्र के साथ चंद्रमा का गोचर। बुध आपकी कुंडली के द्वादश भाव में शनि के राशि परिवर्तन से पहले शुक्र का राशि परिवर्तन और बृहस्पति के साथ शुक्र की युक्ति, सुखद प्रभाव, शुभ फल। आने वाला 28 दिन आपके लिए बड़ा सुख संपत्ति को बढ़ाने वाला समय होगा। 27 अप्रैल से 23 मई का समय किसी वरदान से कम नहीं है। जो भाग्य में लिखा है वो होकर रहेगा। कार्य व्यापार में उन्नति, जीवन में सुख धन की प्राप्ति होगी। स्टूडेंट के लिए बड़ी सफलता का योग है और दंपत्ति के लिए संतान प्राप्ति का भी योग बन रहा है। आपके प्रेम संबंध में मधुरता बढ़ेगी, शुभ समाचार मिलेगा, भाग्य वृद्धि का योग है। ऊर्जा शक्ति से एक नई शुरुआत होगी, जीवन में उन्नति के नए नए अवसर मिलेंगे। ग्रहों का गोचर अच्छा परिणाम लेकर आपकी किस्मत को बदलेगा। मिथुन राशि वालों, विस्तार से राशिफल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का शुभ मुहूर्त, ग्रहों की दशा, आज का पंचांग। आज 27 अप्रैल बुधवार का दिन, वैशाख माह कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि, इंद्रयोग पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र शाम पाँच बजकर पाँच मिनट तक, उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का उदय होगा। चंद्रमा आज ग्यारह बजकर एक मिनट पर आपकी कुंडली के कर्म स्थान में बृहस्पति और शुक्र के साथ गोचर करेगा। आज का दिन बड़ा समृद्धि सौभाग्य से परिपूर्ण होगा। आज आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी। आप जीवन में धन कमाएंगे, संपत्ति एकत्रित करेंगे। आपके संबंध भी अच्छे होंगे। आपके जीवन में बड़ी सफलता का भी योग है। बड़ी खुशखबरी भी आपको प्राप्त होगी। अपने हिम्मत साहस से, अपने प्रयास से बड़ी कामयाबी भी आपको प्राप्त होगी। किसी नए काम की शुरुआत, कोई नई जिम्मेवारी आपके जीवन में तरक्की का योग बना रहा है। आज का दिन आपके लिए हर तरह से सुख समृद्धि को बढ़ाने वाला सुंदर समय है। आज आपका व्यक्तित्व भी बड़ा प्रभावशाली होगा। मिथुन राशि वालों, आपके जीवन में कोई कष्ट है, कोई बाधा है तो आज का उपाय देखना बिल्कुल ना भूलें। मिथुन राशि वालों, जो स्टूडेंट हैं, आपके जीवन में कोई बड़ी जिम्मेवारी, कोई बड़ी सफलता का सुंदर योग है, क्योंकि इस समय आपकी कुंडली में भाग्य स्थान में मंगल का गोचर है। मंगल का गोचर आपके भाग्य को आगे बढ़ाएगा। भाग्य की शक्ति से जीवन में बड़ी सफलता पाएंगे। जो लोग स्टूडेंट हैं, नौकरी की तलाश कर रहे हैं, अपने कर्म से जीवन में खुशी आप प्राप्त करेंगे, क्योंकि आपकी कुंडली के कर्म स्थान में बृहस्पति शुक्र के साथ चंद्रमा का गोचर है। आपके लव लाइफ में बहुत खुशी और सुख का योग है, क्योंकि पंचम भाव में केतु का गोचर है और लाभ स्थान में राहु के साथ सूर्य का गोचर। समय तरक्की उन्नति के लिए शुभ है, जिससे आपके परिवार में समृद्धि और सुख की प्राप्ति होगी। जो नौकरी करते हैं उनके लिए भी आगे बढ़ने का सुंदर योग अपने प्रभाव से आप जीवन में मान सम्मान भी पाएंगे, धन भी अर्जित करेंगे। जो व्यापारी हैं, व्यापार करते हैं, आज आपके जीवन में बड़ा लाभ आपको प्राप्त होगा, क्योंकि राहु लाभ स्थान में बैठा है और कर्म स्थान में बृहस्पति शुक्र के साथ चंद्रमा का गोचर है। भाग्य स्थान में बैठा मंगल आपके जीवन में आपको धन का लाभ, आपके जीवन में उन्नति, कार्य क्षेत्र में विस्तार का योग बनाएगा। अगर आपके जीवन में कोई कष्ट है, कोई बाधा है, तो हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें, आपके जीवन में भाग्य का साथ मिलेगा, उन्नति तरक्की आप प्राप्त करेंगे। ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। आज का राहु काल बारह बजकर उन्नीस मिनट से एक बजकर अंठावन मिनट का समय। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। उत्तर दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर येलो होगा, लकी नंबर फोर होगा। आज अमृत काल नौ बजकर दो मिनट के बाद आपके जीवन में लाभ उन्नति का सुंदर योग है। तो आज का दिन मिथुन राशि वालों के लिए सुख संपत्ति से परिपूर्ण, शुक्र का परिवर्तन आपके जीवन में बड़ा लाभ का योग बना रहा है।
तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी Rashifal कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय महाकाल, जय महादेव। ओम नमः शिवाय।